प्रियंका चोपड़ का फैशन इवेंट में इस तरह था पार्टी लुक जो हो रहा है हिट, देखें तस्वीरें। बॉलीवुड से लेकर हॉलीवुड में अपनी पहचान बना चुकी प्रियंका चोपड़ा अक्सर अपने स्टाइल्स को लेकर चर्चा में बनी रहती हैं। हाल ही में प्रियंका ने अपने हस्बैंड निक का सत्ताईसवां बर्थडे मनाया था, जिसके बाद वे एक फैशन इवेंट के लिए बुल्गारिया रवाना हो गई थीं। इस इवेंट में पहुंची प्रियंका का लुक सामने आया है, जिसमें वे काफी स्टाइलिश और खूबसूरत नजर आ रही हैं। हाल ही में वॉग जापान ने अपनी बीसवीं सालगिरह बुल्गारिया में मनाई है, जिसमें शामिल होने के लिए देसी गर्ल प्रियंका भी पहुंची थी। इस फैशन इवेंट के बाद प्रियंका मिलन में होने वाली बुल्गारी पार्टी में पहुंची थी। इस पार्टी से प्रियंका की कुछ तस्वीरें सामने आई हैं, जिनमें वे ब्लैक शिमरी थ्री पीस पहनी हुई दिख रही हैं। ग्लैज्ड ब्लैक सूट के साथ उन्होंने डायमंड नेक पीस और डायमंड इयररिंग पहने हुए हैं। इस सूट में रेट्रो चट हेयर स्टाइल भी काफी सूट कर रही है। ब्लैक हील्स भी इस लुक को कॉम्प्लीमेंट कर रही हैं। आपको बता दें कि प्रियंका चोपड़ा जल्द ही शोनाली बोस की film the sky is pink में नजर आने वाली हैं। इस फिल्म का ग्रैंड प्रीमियर हाल ही में टोरंटो इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल में रखा गया था। इस मौके पर भी प्रियंका का लुक काफी हटके था। उन्होंने ग्रे ब्लैक रंग के कॉम्बिनेशन वाली स्ट्रिप फ्रिल ड्रेस पहनी थी, जिसमें उन्होंने खुले बालों को स्ट्रेट रखा था। इस फेस्टिवल में प्रियंका के साथ फरहान अख्तर और शोनाली बोस भी शामिल थे। Film the sky is pink जल्द दस अक्टूबर को रिलीज होने वाली है। फिल्म का ट्रेलर पहले ही रिलीज हो चुका है। ये फिल्म एक लव स्टोरी होने वाली है, जिसे जायरा वसीम फिल्म में सुनाने वाली है। फिल्म का निर्देशन शोनाली बोस द्वारा किया गया है।